आज हमारा डे 26 तो बात कर लेते हैं आपकी Sports Authority of India की तरफ से यंग professional recruitment निकली हुई है total position है 25 ठीक है न तो आप उसमें अप्लाइ कर पाओगे डिरेक्ट नोटिफिकेशन को रीड कर लीते हैं इंटर्विव आपको होगा रिटर्न एक्जाम आपका नहीं होगा ठीक है तो Sports Authority of India invites application for the post of young professional department general management in contextual basis पहला contextual आपका पांच साल का रहेगा दो साल फिर एक साल फिर एक साल फिर एक साल बढ़ जागा पांच साल तक रहेगा उसके बाद भी आगे आपका बढ़ जागा बिसिकली तो young professional general management 25 total position है ठीक है न पोस्टिंग आप भी कहां होगी पोस्टिंग आपकी अलग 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 जो भी department है इनके वहाँ पर होगी देखो यहां पर क्या लिखा है on contextual basis initially for a period of two years ठीक है दो साल का रहेगा इसके बाद बढ़के पांस साल के maximum रहेगा आपका उसके बाद अगर आपका satisfaction रहा फिर आगे और भी बढ़ते रहेगा हर सल आपको salary में 7 से 10 परसंट का increment मिलेगा starting salary 50,000 है और काफी allowance आपको मिलेंगे हापर अब देखो जो opening date है form की वह 20 January से start हो गई है last date है वह है 5 February ठीक है तो 5 February तक form apply कर लो ठीक है और देखो इसमार का चीज़ आपकी email वगेरा में कुछ भी नहीं भेजने है आपको अगर कोई query होगी तो इस email आपने query जो है वह पूछ सकते हो बागी form आपका basically पूरा-पूरा online ही फिल किया जाएगा मैं आपको एक सीज़ और देहाता है इसमें देखो काम क्या करना है आपको job description और इसके उपर यह आपके interview बेस होगा देखो बाई various tech hold of Indian sports ecosystem पर काम करना है ministry of youth affairs के साथ मिलकर maintain करना है record management files ठीक है fund flow and provide high quality inputs for noting, drafting, analysis, monitoring and different psyche schemes के उपर यह सारा आपका इसमें काम रहने वाला है इसमें आपको इंडिया में काम करने का मौका मिलेगा और other foreign country में जाने का आपको इसमें मौका मिलेगा बात करें इसकी education qualification की वो main है the position है young profession यानकी YP general management sport authority of India under the ministry of youth and family affairs ठीक है qualification देखो क्या है समझे उसको post क्या है post graduation degree ठीक है in any discipline साफ साफ यानकी master's करा हुआ आपने किसी भी stream में आप apply कर पाऊगे ठीक है अगर आपने BE, Btech ठीक है यह 4 year का होता है और या फिर आपने 2 year का PG diploma करा है management में या फिर आपने MBBS, LLB, CA वगड़ा करा है तो भी apply कर पाऊगे 10 plus 2 देखो अगर आपने master's नहीं करा है तो आपको क्या चाहिए आपको MBBS, LLB, B, B, Btech यानकी 4 year course after 10 plus 2 और अगर आपने यह MBBS वगड़ा नहीं करा है तो आपको master's चाहिए complete final आपको master's होना चाहिए कोई percentage नहीं मांगिए simple समझवा आगया master's degree in any discipline apply कर पाएंगे अब जो बात करें experience की तो भाई one year experience मैंसाने बस हो गया only for one year experience in the field of JD JD मतलब क्या हुआ JD मतलब था job description यहाँ पर जो तीन पॉइंट है to provide, to lies and maintenance इन तीनों मेंसे किसी एक में आपके पास minimum one year का experience होना चाहिए यानि कि आपने आपको drafting आती हो आपको analysis आती हो आपने monitoring वेरा करी हो किसी project में ठीक है आपको maintain records हो अगर आपने program manager काम करा हो किसी project में आपने किसी scheme में काम करा हो आपने किसी government agency के साथ काम करा हो stake holders में काम करा हो मतलब कुछ भी आपने काम करा है जो भी job description में है उसके उससे जुड़तावा one year का experience आपके पास होना चाहिए बस हो गया ठीक है और देखो साफ साफ लिखा है कि PhD, research, MPH, fellowship, अगर आपके पास यह है तो इसको experience में counting नहीं किया जाएगा ठीक है तो यह साफ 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 लिए तो विल भी not counted ठीक है इसको counting नहीं कह जाएगा experience में यह बात याद रखना है only जो उपर existential है master degree in any discipline वह ही आप count किया जाएगा अब और के जीजेस में देख लिए ने भाई हम देखो apply तो अब दिखा दूगा आपको कैसा apply करना है अब ही salary अगरे देख लो क्या है इसकी basically देखो भी maximum age limit 32 रहेगी for general बाकि OBC को 3 साल रिजवरेशन SCHT को 5 रिजवरेशन जो मिलता है वो मिलेगा ठीक है ना monthly salary रहेगी कितनी 50,000 salary रहेगी आगे से दो स्टार लगे हैं दो स्टार क्यों लगे हैं यहां देखो यहां है दो स्टार the initial year remuneration the present recruitment salary fixed of 50,000 जब जोइन करोगे तब 50,000 मिलेंगे ठीक है उसके बाद देखो आपकी जो range है वो 70 तक जा सकती है और साथ मा देखो क्या है annual increment up to maximum 7% और recommendation पर आपकी जो reporting officer है आपके review committee आपके काम को देखका हर साथ आपको salary में 7% का increment आपको दिया जाएगा ठीक है ना बाकी और कोई अधर allowance आपको नहीं मिलेंगे यहां पर देखो जब आप interview दिने जाओगे वहां पर तो क्या होगा mode of journey तो दो जर्नी है एक तो है by air ठीक है economic class का एक है by rail for AC two tire के ticket मिलेगा साथ में hotel accommodation मिलेगा आपको 2250 उर्पेगा ठीक है और साथ में क्या है taxi charges up to 338 मिलेंगे आपको taxi charge मिलेगा आपको per day travel within the city and food bills not access to 900 per day तो यह भी आपको मिलेगा job के साथ साथ यह बात ज्याद है जब आप job करोगे तो यह भी आपको दिय जाएगा accommodation भी है आपके पास आपके पास taxi charges भी है food and food bills भी है सब कुछ है ठीक है तो per day आपको 900 रुपए आपको मिलेगा किसा खाने का food का और tax का 338 यह हो गया आपका ठीक है और देखो भई और क्या करना है बस हो गया last day पांच फरवर यह एच की बात हमने कर ली qualification की बात ह यहां पर देखो अगर आप साई में पहले से काम कर रहे हो साई मतलब sports authority अगर आप पहले से काम कर रहे हो तो यह age लेक्षन आपके लिए है अगर आप साई में दो से तीन साल काम कर चुक है तो आपको एक साल के registration मिल जागा age में तो उनके लिए आपके लिए नहीं है जो प यहां पर किलिक करोगे तो आपका online form open हो जाएगा अब यहां पर अगर आप पहले से रजिस्टर हो तो भाई भरलो नहीं हो तो रजिस्टर नियू यूजर में किलिक करना यह आपका form खुल जाएगा इसमें अपना name, email, mobile number, password में नया बनाओ, confirm करो, enter करो, text को रजिस्टर कर ल आपकी बैंगलूर्य में पोस्टिंग होगी आपकी इसकी हैदराबाद में है, डैली में है, जो में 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 साइग के जो में में कैंपस है, स्पोर्स के वहां पर आपकी पोस्टिंग होगी, बेसिकली, तो बहते दिन पोजिशन है, अप्लाई करो, one year experience मांगा, वाई, कोई पोच लेना, बागी अगर अपका फॉर्म शॉट लिस्ट होगा, तो बात कर लेंगे, इंटर्वी प्रपेशन की, बागी जल मिलते हैं, अगर अच्छी अपडेट है, तक तक लिए, थेंक्यू सो,